वाई गुरुची का खालसा वाई गुरुची की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर छे विच तड़ा सारेंदा स्वागत है मैं अर्शंदर पारकवार आज तड़े ले लेसन नमबर चौदां लेके हाज़र हाँ १्रुची नमदा महतव १्रु शिखनाम गात्व १्रुची नमदा महतव ? सिखनाम गात्व १्रुची नमदा महतव is importance. Right? So why they are special. Right? Sikh names are special, right? What is the importance of Sikh names? तो आज असी ए सिखांगे, जिस तरह असी हार पार्टे विच पेला कुछ जड़े अखे शब्द हुंदे, उना नू सिखके, वोकाबलरी वर्ड्स नू सिखके असी पार्ट पढ़ना शिरू कर देया, ता जो चानू पार्टी चंगी तरह समझा जावे, तो एदे विच जड तो तो ने जड़े हुँ, कौन, वाट, की, कदो, कित्थे, अत्य के में इना कॉस्टन्स दे ना तो सी राइटिंग करूगे, ठीके? So, cultural awareness दे विच हैगे, demonstrate understanding of the roles that products and practices play in the culture. So, ओ, तुसी, एदे विच चिखोगे पार्टे वेचे. So, असी पार्ट शिरू कर देया हैं with our vocabulary words. पहला शब्द है, चल्क. चल्क is glimpse. सक्षियत, personality. असर, effect. नजर आवे, is visible. बीजी, mother. सारी उमरले, for all our lives. वतीरा, behavior. मान दुकाना, hurt feelings, गुना दी, of qualities, वंड बे, distribute. आज दा पाज, सिख नावादा महत्व. साड़े नावादा, साड़ी परस्नेल्टी, जाँ, शिक्सियत ते, असर पेंदा है. असी कोशिश कर दे हां, के साड़े कमा विच, साड़े ना दी, चल्क नजर आवे. साड़े ना, सारी उमर ले, साड़ी पच्छाण बाढ़ जान दे हां. सिख ना बहुत खास हुन दे हां, क्योंके इन ना नावादा, कोई ना कोई मतलब हुन्दा है. मेरा ना पुश्पिंदर कौर है. मेरा ना पुश्पिंदर अप्पे अखरतों शुरू होना सी. जद मैं पांच साल दी होई, ता मैंनू मेरे बीजी ने पुच्छा, कि मैं अपना ना की रखना है. परमिंदर, जा पुश्पिंदर. मैं इन ना नामा दा मतलब पुच्छा, बीजी ने कहा, परमिंदर दा मतलब है रबदी बहुत प्यारी, ते पुश्पिंदर दा मतलब है रबदे बाग दा फुल. मैंनू पुश्पिंदर ना दा मतलब चंगा लगदा, ते मैं ए ना अपने ले चुनया. तो ए पिश्पेंदरांटी जी ने अपने नादी कहानी दसी है कि किस तरह उनने अपना नाम आप रख्या, अक्सर साधा ना, साधे वड़े राख दिल देया, पर पिश्पेंदरांटी जी दे बंदे विच ए स्पेशल सी कि उननु अपना नाम चुनन दा मौका मिल्या, ति उननने अपने नाम दा मतलब पोच के जिड़ा के बड़ा प्यारा मतलब है, ति उननने अपने लिए नाचुन्ःा. मैं जद भी अपने नाम बारे सोच दी हां ता मेरे ख्याल विच फुला दी सक्षियत आंदी है फुल की कर दे हां? फुल सोने हुन दे हां? फुल अपने आलेद वालेनु सोना बणाओ दे हां? फुल खुशियां वड़ दे हां? असी फुल देखके किन्ने खोश हो जांदे हां? फुल किसे नु तांग नहीं कर दे, किसे दा मन नहीं दुखोंदे मैं हमेशा अरदास कर दी हां के वाई गुरुजी मैंनू मेरे नावाली सक्षियत बख्षन मैं हमेशा अपने आले द्वाले नु सोना बणामा, खुशियां वंडा, किसे नु तांग ना करा, किसे दा मन ना दुखामा, इस सोच नाल मेरा दूसरया नाल वतीरा चंगा बण जानदा है, वतीरा बिहेवियर, right? सो ए दिलना सोच के, किन्दे मेरा दूसरया देनाल बिहेवियर चंगा बंढ जानता है, सो मैंनू कुश्पेंदर अंटी जी दे नाम बारे पड़ देया, बहुत चंगा महसूस हो रहा है कि उनना दे नादा किन्ना सोना अर्था ते उनना दे सक्षियत भी उस्तरा दिया, उनना दी प्रसनेल्टी भी फुला वर गी है, जी दे विचों के ओ खुश्भू, खुशी वांड देया, अपनी प्रसनेल्टी देना, तो अड़े किन्या सोनीय किताबा लिखके, तो अदे विचों किन्नी नौलेज मिल दिया, सो ता अड़े किन्ना काम कीता हुना ने, ये पड़े, आँ पोठ चंगा लगला, अड़े विचो अधे अब प्रसं पुच्यांगे, questions, तो अड़े ना दा की मतलब है, right, so what is the meaning of your name, तो अड़ेना की सेने रख ट्क ल Tú reference हो ओडेना की सेने साहा किसने रख थे वे सी, तो अदे नाम दा मतलब टे तो अड़े नाम किसने रख्यासी है न, who gave you your name, right? So, सिख नामा दे मतलब, so असी पला सिख नामा दे दिगाल किती के किस तरह सादे नामा दे एहमियत की दिया, कि सादे ना दे विच्छों सादे परसनलिटी दे चल्क मिल दिया है, so हुन असी सिख नामा बारे सिख देया, सिख ना दो छोटे नामा दे बड़े हुनते हान, आम करके है न, so हर हिस्से दा सोना मतलब हुन्दा है, जिमें पंजाबी ना दा हिस्सा कि दा है, देव, दा मतलब हैगा, दर ए गाद, हर, असी कई वरी हर से हरी नाल भी लेख देया, जिदा ना है का राभ है न, गाद, सो इंदर फिर गाद, इन सारे नामा दा देव, हर, इंदर, इन दा मतलब गाद, जीत, विट्री, जित जिदी हुन्दी है न, सुख, हैपिनेस, याख, कमफर्द है न, पर्म, बिलव्ड, पर्म हुन्दा प्यारा, जांसदा न, बिलव्ड, English देवेच, जोत, लाइट, मन, माइड और हार्ट, है न, पाल, केर्टेकर, प्रीत, लव, जां प्यार, है न, तेज, एनरजी, दिवाइन, सो गुरु, you all know गुरु है न, एश्रहे, पुर्ख सख़ए के न, हुठे हिस्ट पुप फोंदे हैं हुच majdया है न, सो ऑन भी हिसता है न झालम हो साख़ए है, के लगत्थे, माइपचे प्येदि ये जां पिच्छे, प्रित वित ये, जां इंदर माइदि ये, सो ऐस्तरा करके साथ देज़े है गया सिखनें बढ़ देया सिखना बढ़ देया करदा कान। 14.2 सिखनामादा महत्तव एक इस्तरा करोगे प्रशन हेथा लिखे वाग कान दे हिस्से आपस विच जोड के पूरे वाग बनाओ फिर ठीक वाग लाइना ते लिखो लाइना ते लिखोगे तुसी पहला इदर ले हिस्से नू इस हिस्से नाल जोड़ोगे दे विच्छो लब है साधी परसनेल्टी जा शक्सियत ते भी असर बेंदा है राइट सो एह हो सक्दा या के कोई हो तुसी देखना असी कोशिश कार दे हांके साधे कमा विच्छो साधे ना दी चलकावे राइट साधे ना सारी उमर लेई साधी पिशान बन जान दे हम सिख ना बहुत खास ते तुसी एदे विच्छो देखोगे कि क्योंके इनन आमदा कोई ना कोई मतलब हुंदा है जांके सारी उमर लेई सारी पिछान बन जान दे हम तुसी देखना है कि एदे नाल की जान दा है केडा हिस्सा एदे नाल जोड़ोगे ते एक complete answer बनेगा फिर तुसी उन्हो एस एदे लिखोगे तुसी एक वरी होर लेसन नो सोड लेना इस पार्थ नो या के पढ़ लेना नाल नाल पढ़ लेना ता जो तो अनो समझा जाए कि तुसी फिर इनना questions नो answer कार सको साधे नामा साधी personality या शक्सियत की में असर पहन अधा है तो और शक्सियत रोड़ोगो गोन की आजानँ कूशिदे ओपने तो यह दो दा साथ ते असर हूना है। सिखना की में खास हून्दे हन। एक उसे लिखो गे। क्योंके नदा कोई-नदा कोई मतलब हून्दा है। फिर परफशन नमबर साथ है गाए। सिखना दो छोटे नवादे बड़े हून्दे हन। हेथा नामा दे हिस्यानों उननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन फिर जीत एदा की मतलब है, उन्हों तुसी मैच करोगे, तुसी इधे बुकार्णरी पढ़ सक देओ, दूसरे पासे पार्ट पढ़ सक देओ, तुसी तरह समझ के, फिर तुसी एदा स्वालां दे मतलब लिखोगे, ठीक है, आंसर करोगे, तौदा की नाम है, तौदे नादा की मतलब है, एक तौदे लिखोटन है, ठीक है, सो तुसी इन लिखना है थे, फिर तौदा का दा का हूर की है, 14.3, 14.10, सिख नाम दा महतर, पाटते विचो, लिस्निंग जडिया, फॉलो, इंस्ट्रॉक्शंस तु कम्प्लीट अ टास्क, इस अ टास्क पर यू, ते की टास हैगा, आज का जाके एक प्रोजेक्ट करो, अपने मम्मी डैडी जाके से होर रिष्टेदार कोलो, उनना दा ना पुछो, फिर उनना कोनो उनना दे नाम दा मतलब पुछो, उनना नू एवी पुछो, कि उनना नू अपना ना क्यों पसांद है, हेठा लिखे प्रशन वर्त तो अडे ना दा की मतलब है, ते फिर उनना दसनगे, फिर उसे थे लिखोगे, फिर तो हनो अपना ना क्यों पसांद है, फिर जो वी ओदा कारण दसनगे, जिसरा पिश्पंदरा अंटी जी ने दसया सी, कि मैंनो इन ना पसांद है, क्योंकि इदे ज़दर रब्द बाग फुला दा मतलब मेरे ना दा, फिर फुला दी सक्षियत मैंने सोनी लग दिया, मैं फुला बारे सोच दिया, कि फुला सानो खुषी दिन दे हन, खुष्भू दिन दे हन, सुख दिन दे हन, उनननो वे क्यों से सारे खुष हो जान दे हन, ते इस तरह निया गला, इस करके उ अपना नाम पसांद सी, ठीक है, so उनने उदेविचे दस्या है, so ता डिनाल संजा कीता है कि में उनने अपना नाम आपे रख्या, ते उनने क्यों पसांद आया, ते उनने संजा कीता है, ता डिनाल, now it's your turn, के तुसी किसे नो पुछोगे, नाम, family member नो, ते उनना दा मतलब पुछोगे, फिर उनननो नाम क्यों पसांद है अतना, ते फिर तुसी अध्योदा answer लिखोगे, ठीक है जी, आज एना ही, ते तुसी अपना अच्छी तरह पाट पड़ो, थाड़ी जड़ी reading दी fluency वोड्स पढ़ सक्ड़ो, के ने शब्द पढ़ सक्ड़ो, ते पूरा पाठ पढ़न ली तो अनू कि ना समा लगदा है, ते तुसी बार-बार प्रैक्टिस करोगे, अभ्यास करोगे, तो तो तड़ी fluency है किया, ओ वदेगी, रवान की वदेगी, ठीक है जी, सो हुन ऐसी अथे फते बलांदे हाँ, वाइगुर जी का खाल सा, वाइगुर जी की फते,